एपिसोड 218। डिस्क्लेमर। दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, ये कहानी पूरी तरह काल्पनिक है। ये सिर्फ दर्शकों के मनोरंजन के लिए बनाई गई है। इसमें दर्शाए गए सभी पात्र, नाम, उत्पाद और घटनाएं पूरी तरह काल्पनिक है। ये कहानी किसी भी तरह से किसी भी व्यक्ति के भावनाओं, प्रथाओं, परंपराओं और विश्वासों के अपमान नहीं करती है। और कहानी में बताए गए सभी चीज़ों का मात्र कहानी के लेखक द्वारा बनाई गई लेख की अपनी एक कल्पना है। तो दोस्तों, मैं आपको आगे बता दूं, अगर आप हमारे वीके नोवस्टरी 2.0 चैनल पर नए हैं तो वीडियो को भर भर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। शेर हाथ से निकला जाना और गुस्सा। मीटिंग हॉल में अब तक आप लोगों ने सुना कि धनंजय ठकराल राजेश कपूर का मजाक उड़ाते हैं और उन्हें ये कहते हैं कि वह शेर उसके नाम नहीं हुए, जिसकी वजह से वह तीनों बौखला से गए। लेकिन राजेश कपूर को लग रहा था कि उन कागज़ पर साइन हो चुके हैं तो उसके पास अभी भी कोई उम्मीद है। तभी उनकी उम्मीद को पूरी तरह से कुचलते हुए वहां पर राजेश कपूर का वकील आता है। उसे वहां आता देख राजेश कपूर परेशान आवाज में पूछता है, क्या प्रोसीजर पूरी हो गई? तो वकील मायूस होकर बोला, नहीं सर, वो पेपर्स वैलिड नहीं है। हमें वहां से कहा गया कि मिस अनाया चाह कर भी आपको अपने शेयर्स नहीं दे सकती। ये सुन राजेश कपूर बौखला सा गया। वो कल से ही बहुत ज़्यादा खुश था, उससे भी ज़्यादा रवीना कपूर तो पागल सी हो गई। वो बात बढ़ाते हुए बोली, ऐसा कैसे हो सकता है? वह पेपर तो हमने खुद बनवाए थे। दूसरी ओर राजेश कपूर भी उसी तरह सवालिया नज़रों से उस वकील को घूर रहा था। वही यह सुनकर जाह्नवी कपूर भी सोच में डूब गई। हालांकि वह बौखलाई हुई नहीं थी, क्योंकि वह बॉलीवुड इंडस्ट्री में थी। उसे पता था कि कब किस तरह से बिहेवियर करना है ताकि उसका नाम खराब ना हो। लेकिन अंदर से तो वह इतनी गुस्से में थी कि उसके चेहरे की एक्सप्रेशन अनाया साफ साफ पढ़ सकती थी। उसके चेहरे पर एक टैडी की मुस्कान आ गई। तभी वकील को अभी भी चुप देख राजेश कपूर गुस्से ए पूछता है, ऐसा कैसे हो सकता है, बात क्या हुई? तो वह फिर डरते हुए बोला, इस बारे में तो हमें नहीं पता, लेकिन हमारी रिक्वेस्ट रिजेक्ट कर दी गई और इनवैलिड बताई गई। क्यों वह तो हम भी नहीं पता कर पा रहे हैं। तभी धनंजय ठकराल ठहाका मारकर हंसते हुए बोले, मैं बताता हूँ कि वो वैलिड क्यों नहीं है। इतना बोलकर वो एक गहरी सांस लेते हैं और प्राउड मुस्कान के साथ बोली, क्योंकि अनाया बिटिया चाहकर भी अपने शेयर्स किसी को नहीं दे सकती सिवाय अपने लीगल हस्बैंड के, और उसके पति को भी शेयर देने के लिए भी दो और लोगों के सिग्नेचर चाहिए। एक तो अनाया बिटिया खुद, दूसरा मैं और तीसरा ट्रस्ट का इंचार्ज वैकुंठ व्यास। हम तीनों के सिग्नेचर के बगैर अनाया बिटिया के शेयर ट्रांसफर नहीं हो सकते। ये सुनकर उस तीन तिगड़ी का मुंह काला पड़ जाता है।
जैसे हाथ को आया लेकिन मुंह ना लगा, ऐसी हालत हो गई थी उन तीनों की। वह तीनों कहीं के नहीं रहे थे, क्योंकि कल वो राजा की तरह इतरा रहे थे, लेकिन आज जाकर उन्हें पता चला था कि वह तीनों ही बेवकूफ़ बन चुके थे। विशाल मेहता जो कब से चुपचाप ये सब कुछ सुन रहा था, उसने भी काफ़ी इंटरेस्ट से अनाया को देखा। अब उसे अनाया को हासिल करना ही था, क्योंकि एक तो वह उसकी डिजायर बढ़ा रही थी और उसको अपनी ओर अट्रैक्ट कर रही थी। दूसरा वो इस कपूर अंपायर की इकलौती मालकिन थी, गीता कपूर की बेटी। उसके साथ साथ इतनी प्रॉपर्टी उसके पास आएगी जो वह सोच भी नहीं सकता, और इतना ज़्यादा प्रॉफिट वह छोड़ नहीं सकता है। पहले जब जानवी उसे अनाया की बुराई कर रही थी और उसे भला बुरा कह रही थी, तब वह मान लेता था, क्योंकि उसने अनाया को देखा नहीं था, और जानवी भी विशाल की ज़रूरत पूरी करती थी। लेकिन अभी जब विशाल अनाया का चाम उसे अपनी ओर खींच रहा था, और अब भला वो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी को हाथ से कैसे जाने दे सकता है। अब उसने अपने इरादे पक्के कर लिए थे कि वह अनाया को हासिल करके रहेगा किसी भी कीमत पर। तभी एक शेयरहोल्डर बोला, अब तमाशा काफ़ी हो गया है, यह मीटिंग किसके लिए रखी गई है, हम उस पर बात करेंगे, और अच्छा होगा कि अब यहाँ पर सिर्फ काम के लोग ही बैठे, बाकी के लोग यहाँ से बाहर चले जाए। इतना बोलकर वो उन सौतेली माँ बेटी को घूरता है। ये सुनकर राजेश कपूर भी अब कुछ नहीं बोल पाता। तभी धनंजय ठकराल अपने गार्ड से बोले, इन दोनों को बाहर ले जाओ। वह दोनों नहीं जाना चाहती थी, इसलिए खुद को वहीं पर खड़ा रखा। वह बेशर्म की तरह खड़ी रही, लेकिन गार्ड उसे खींचते हुए बाहर ले गई। आज उन दोनों की बहुत ज़्यादा बेइज्जती हुई थी और उन दोनों को कंपनी से ही बाहर फेंका गया था, तो वह दोनों नफरत से भर चुकी थी। उन लोगों ने ठान लिया था कि वह इस चीज़ का बदला उसे ज़रूर लेंगे, लेकिन उन मूर्खों को ये समझ नहीं आ रहा था कि यह अनाया का किया हुआ नहीं है, लेकिन उनका ओवर कॉन्फिडेंस उन्हें ले डूबा है। लेकिन कहते हैं ना, जब हम पर मुसीबत आती है तो चारों ओर से आती है और हम सोचने समझने की ताकत खो देते हैं। उन दोनों के साथ भी वही हुआ। उन्हें लग रहा था कि उनके असली चेहरे और रंग देखने के बाद भी अनाया उनके काबू में है, लेकिन वह गलत थे। पहले भी अनाया उनके काबू में नहीं थी, वह सब कुछ जानती थी, बस नाटक कर रही थी। लेकिन इस बार तो उन लोगों ने हद कर दी थी। सबके सामने ही उन लोगों ने अनाया को नीचा दिखाया था, यहाँ तक कि राजेश कपूर ने भी उनका इनडायरेक्ट साथ दिया था। वह ये बात नहीं समझ पाए कि इन सब के बाद अनाया उन लोगों की रत्ती भर भी रिस्पेक्ट नहीं करेगी और दुनिया के सामने भी उसे अच्छा बनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और शायद यही वजह थी कि अनाया ने ये नाटक रचाया था ताकि वह फ्रीली कपूर मेंशन से बाहर जा सके। पहले वह जब भी बाहर जाती थी तब गांव की गवार और छोटा दिखाकर उसे रोक लिया जाता था और मजबूरी में ही सही उसे रुकना पड़ता था, क्योंकि वह लोग चापलूस भरी और मुखौटे वाली आवाज़ में बात करते थे।
जैसे उसे अनाया की सबसे ज़्यादा चिंता हो, लेकिन अब वह मुखौटा उतर चुका था, तो अब अनाया आज़ाद थी। वह जो भी करें अब राजेश कपूर और वह दोनों माँ बेटी कुछ नहीं बोल सकते थे। हालांकि राजेश कपूर की बेशर्मी नेक्स्ट लेवल की थी, लेकिन अब अनाया दुनिया के सामने पलटकर उन्हें जवाब दे सकती थी, क्योंकि अपर सोसाइटी में अब हर किसी को उस लालची खानदान के बारे में पता चल चुका था। उनकी बनी बनाई इज्जत डूब चुकी थी और सभी लोगों की हमदर्दी अनाया की ओर थी, और शायद यही चीज़ थी जो अनाया को चाहिए थी। पिछले जन्म में वह लालची खानदान खुद को बेचारा दिखाकर और सोसाइटी में सुर्खियां बटोरता था, लेकिन इस बार उनकी वही साफ सुथरी छवि अनाया बिगाड़ चुकी थी। यह उसका पहला बदला था उनसे। क्या इसके पीछे अनाया है वो कभी राजेश कपूर को पता चलेगी? क्या अनाया अपने हब्बी को मिल पाएगी? एपिसोड 219। राजेश कपूर ने सब चीज़ों का कसूरवार अनाया को ठहराया। मीटिंग हॉल में दूसरी और मीटिंग हॉल का माहौल इन सबसे बिल्कुल उलट था। धनंजय ठकराल राजेश कपूर की घटिया चाल और बेशर्मी से गुस्से से पागल हो रहा था। उसने राजेश कपूर को रत्ती भर भी इज्जत नहीं दी। राजेश कपूर की डर के मारे कांप रहा था। तभी सिंघानिया ग्रुप का रिप्रेजेंटेटिव बोला, अच्छा हुआ मिस्टर ठकराल आप आ गए। हमें तो लगा था कि आज मिस अनाया का सब कुछ छिन जाएगा। धनंजय ठकराल ताना मारते हुए बोला, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी गीता मैम इस मामले में बहुत ज़्यादा तेज है। वह ऐसे किसी इंसान पर यकीन नहीं कर सकती, इसीलिए तो उन्होंने इतनी ज़्यादा स्ट्रांग विल बनाई है। और वैसे भी आपका तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि इस मीटिंग हॉल में बहुत कम लोग थे जो अनाया बिटिया के लिए खड़े हो। वही अनाया अभी काफ़ी ग्रेटफुल नज़रों से उस इंसान को देख रही थी। हालांकि मास्क की वजह से उसके इमोशन नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन उसकी आंखों के विनम्र भाव अभी भी दिख रहे थे। तभी वह रिप्रेजेंटेटिव बोला, अरे अब तो खामखा मेरी तारीफ कर रहे हैं। ये सब कुछ तो मेरे बॉस का ऑर्डर था। उन्होंने मिस अनाया को अपनी नातिन माना है, तो भला वह उसे प्रोटेक्ट क्यों नहीं करेंगे? अगर आप नहीं आते तो इस मीटिंग के बाद मैं उन्हें ही बुलाने वाला था। ये सुनकर राजेश कपूर की मुठिया कस गई। वह ये समझ नहीं पा रहा था कि उसके अंदर ये तूफान डर की वजह से है या गुस्से की वजह से, लेकिन वह खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। तभी एक शेयर होल्डर बोला, ठीक है तो हम मीटिंग शुरू करते हैं। तभी धनंजय ठकराल बोला, ठीक है मिस्टर राजेश, चले आप मुझे कंपनी की प्रोग्रेस रिपोर्ट दिखाए, क्योंकि आपको बस यहाँ कंपनी चलाने के लिए ही रखा गया है, जिसकी आपको सैलरी मिलती है। ये सुनकर राजेश कपूर का मुंह काला हो गया, क्योंकि कंपनी में यह बात कोई नहीं जानता था कि यह कंपनी राजेश कपूर की नहीं थी। उसका तो इस कंपनी में कुछ नहीं था, लेकिन वह खुद गीता कपूर के हस्बैंड के तौर पर ही दिखता था, जिसकी वजह से सभी लोगों को यही लगा कि गीता कपूर के बाद इस कंपनी का मालिक राजेश कपूर है।
और वारिस अनाया है। राजेश कपूर डरते हुए बोला, कंपनी अभी ठीक नहीं चल रही है, कुछ कंट्रोवर्सी की वजह से और कुछ टेक्निकल इश्यू की वजह से कंपनी में अभी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। कंपनी में अगर इसी तरह प्रॉब्लम चलती रही तो हमें बहुत जल्द दिवालिया होने का भी सामना करना पड़ सकता है। ये सुन धनंजय ठकराल की आंखें छोटी हो गई। वह थोड़ी कड़क आवाज़ में बोला, हमारे लॉयल क्लाइंट अभी भी हमसे दूर नहीं गए हैं। और यह सब कुछ हुआ क्यों? क्या तुम यह मुझे नहीं बताने वाले? ये कहते हुए उसकी आंखें कठोर थी। वही राजेश कपूर उसे अविश्वास से घूरता है, क्योंकि हर किसी को पता है ये सब कुछ किसकी वजह से हुआ है। फिर भी धनंजय ठकराल उसे नीचा दिखाने के लिए पूछ रहा है। वह थोड़ी गंभीर आवाज में धनंजय ठकराल से बोला, ये सब कुछ अनाया की वजह से हुआ और उसकी कंट्रोवर्सी की वजह से हुआ। ये सुनकर धनंजय ठकराल की आंखें कठोर हो गई, क्योंकि राजेश कपूर साफ साफ सारी चीज़ अनाया पर उडल रहा था। ये सुनकर वह कड़क आवाज में बोले, बकवास करना बंद करी। अनाया बिटिया तो यहाँ थी भी नहीं, और शायद यही वजह थी कि वो सब कुछ हुआ। उसमें गलती तुम्हारी है। तुम उसके लीगल गार्जियन थे, जिसकी वजह से तुम्हें उसकी देखभाल करनी थी, लेकिन तुमने उससे पीछा छुड़ाया और यहाँ से दूर दराज हिमालय की किसी गांव में उसे इलाज के नाम पर फेंक आए, और इतने सालों में तुम्हें उसकी याद नहीं आई। लेकिन जब बाहर तुम्हारी सड़क से उठाई हुई बेटी ने खुद को गीता कपूर की बेटी कहा, तब लोगों को पता चल गया कि वह तुम्हारी गोद ली हुई बेटी है। इस वजह से यह कंट्रोवर्सी हुई और इस कंपनी के शेयर्स गिरे। तो इसमें गलती अनाया बिटिया की नहीं, तुम्हारी है और तुम्हारी उस लालची बेटी की। वैसे भी तुम अपने हर फर्श से पीछा छुड़ा चुके थे, तुम्हें बस कंपनी चाहिए थी, जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ है। वही राजेश कपूर का चेहरा तो अब तक पीला पड़ चुका था। उसे लगा था कि धनंजय ठकराल इंडिया में बहुत कम रहता था, इसी वजह से उसे छोटे मोटे मामलों के बारे में पता नहीं होगा। लेकिन उसने तो सभी शेयर होल्डर के सामने उसकी बेइज्जती कर दी थी। अब तो वह शेयर होल्डर भी उसकी इज्जत नहीं करेंगे। लेकिन वह मजबूर था। वह थोड़ी शांत आवाज में बोला, मानता हूँ मेरी गलती है, लेकिन कंपनी में कामों की वजह से मैंने ये किया था और मैं उसे वक्त पर वापस नहीं ला पाया। वह अभी आगे कोई और बहाना करता, उससे पहले ही धनंजय ठकराल कड़क आवाज में बोला, मुझे बहाना नहीं सुनना है। जब तुम अपनी दूसरी बेटी को प्रिंसेस की तरह ट्रीट करते थे और उसके लिए अनाया बिटिया के फंड्स पैसे इस्तेमाल करते थे, तब तुम्हारे पास वक्त था अलग अलग पार्टी अटेंड करने का और अपनी बेटी के साथ वक्त बिताने का, लेकिन अनाया बिटिया को वापस लाने का तुम्हारे पास वक्त नहीं था। और आज मैंने देख लिया कि तुम तीनों अनाया बिटिया के साथ किस तरह से व्यवहार करते हो, इसीलिए बहाना बनाना बंद करो। धनंजय ठकराल की पूरी बात सुनकर वहां के शेयर होल्डर भी उसकी हाँ में हामी भरने लगे। वही राजेश कपूर का चेहरा तो अब तक पूरी तरह से काला पड़ चुका था।
उसे डर लग रहा था कि कहीं उस सीईओ की पोस्ट ना चली जाए, लेकिन वह एक बात से आश्वस्त भी था कि अनाया अभी इस काबिल नहीं थी कि वो कंपनी संभाल सके, और उसे अपने इस बात के फैसले पर प्राउड महसूस हो रहा था कि उसने अनाया को छोटे से गांव में भेज दिया ताकि वह कुछ सीख ना पाए। हालांकि यह आइडिया रवीना कपूर का था, लेकिन वह अपनी बीवी की इस बात को मानकर खुश था। तभी उसके कानों में धनंजय ठकराल की आवाज़ आई, अब तुम मुझे ये जवाब दो कि कंपनी की हालत ठीक कैसे करोगे, क्योंकि गलती तुम्हारी है तो तुम्हें ही इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। ये सुनकर तो राजेश कपूर डर गया, कहीं उसे अपने पैसे जो इलीगल तरीके से कंपनी से निकाले थे वह वापस न देने पड़े, और उसके चेहरे के डर को उसकी आंखें में मैं अनाया भी देख लेती है। अनाया मन ही मन मुस्कुरा रही थी, क्योंकि पहले उसने गीता कपूर की जेब खाली की थी, अब उसकी नज़रें राजेश कपूर की जेब पर थी, लेकिन वह इतनी आसानी से उसे छोड़ने नहीं वाली थी। राजेश कपूर डरते हुए बोला, लेकिन मिस्टर ठकराल, मेरे पास तो कोई फंड नहीं है और ना ही कुछ और है, तो मैं कंपनी की हालत कैसे ठीक कर सकता हूँ? प्लीज़ आप ही कोई सजेशन दीजिए। वहीं धनंजय ठकराल के चेहरे पर एक टेढ़ी मुस्कान थी, जैसे वह यही सुनना चाहता हो। क्या राजेश कपूर खुद को कैसे बचाएगा और क्या अनाया लेगी अपना बदला? क्या प्लान बनाया था ठकराल ने? तो दोस्तों, आखिर कहानी में आगे क्या होगा यह जानने के लिए इस स्टोरी को सुनते रहिए सिर्फ और सिर्फ वी के नॉवल स्टोरी 2.0 चैनल पर। और अगर कहानी आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। आपके एक कमेंट और लाइक से हमें स्टोरी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट मिलता है। धन्यवाद।